तो अगर आप भी विराट कोहली को एक महान खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, तीसरे टेस्ट में विराट कोहली के आते ही बदल गई भारत की आधी टीम। गिल और अय्यर टीम के से एक साथ बाहर हुए, कोहली के साथ वापस एक साथ डेब्यू करेंगे ऐसे दो खूंखार खिलाड़ी नाम सुनते ही थर थर कांप उठेगी इंग्लिश टीम। तीसरे टेस्ट में अंग्रेज़ों को सबक सिखाने के लिए राहुल DRAVID ने बनाया है मास्टर प्लान। किया नई प्लेइंग इलेवन का ऐलान। देख मचा इंग्लैंड खेमे में हड़कंप तो आखिर तीसरे टेस्ट मैच में किसकी हुई है वापसी? क्यों शतकवीर गिल को DRAVID ने दिखाया भारतीय स्क्वाड से बाहर का रास्ता? कौन करेगा तीसरे टेस्ट में डेब्यू? अब कैसी है प्लेइंग इलेवन? सब कुछ तो हम आपको दिखाएँगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि कोहली, रोहित और धोनी में कौन सबसे महान खिलाड़ी और कप्तान है? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इंडिया इंग्लैंड के बीच पाँच मैचों की रोमांचक सीरीज़ रोमांचक मोड़ पर आ चुकी है। टीम इंडिया ने विशाखापट्टनम टेस्ट में इंग्लैंड को 106 रनों से हराया। इससे पहले इंग्लैंड ने हैदराबाद टेस्ट में भारतीय टीम को 28 रनों से हराया था। इस तरह पाँच टेस्ट मैचों की सीरीज़ एक एक की बराबरी पर पहुँच गई है। अब भारत इंग्लैंड के बीच सीरीज़ का तीसरा टेस्ट 15 फरवरी से खेला जाएगा। दोनों टीमें राजकोट में आमने सामने होंगी। वहीं इस टेस्ट के पहले बड़ी खबर सामने आ रही है कि भारत की पूरी प्लेइंग इलेवन ही बदलने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, बीसीसीआई के पास टैलेंट और रिसोर्सेज की कोई कमी नहीं है। वहीं इस दो टेस्ट मैचों की सीरीज़ में कई ऐसे भारतीय बल्लेबाज भी थे जिन्होंने अपने बल्ले से कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया। ऐसे में अब बाकी बचे तीन टेस्ट मैचों के लिए बीसीसीआई पूरी स्क्वाड बदलने के लिए तैयार है, जहाँ तीसरे टेस्ट मैच के लिए उन्होंने भारत के तीन दिग्गज सुपरस्टार खिलाड़ियों की वापसी करने का मन बनाया है, जिसमें से दो खिलाड़ी तो टी ट्वेंटी के बेताज बादशाह माने जाते हैं, जिनकी एंट्री से ही इंग्लिश खेमे के पसीने छूटने तय माने जा रहे हैं। आप सभी के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी तो यह है कि अब विराट Kohli प्लेइंग इलेवन में वापसी करने वाले हैं। उनका इंतज़ार तो हर किसी को बेसब्री से था। तो वहीं उनके साथ साथ डेढ़ साल बाद टीम इंडिया में RishabhPant की भी वापसी होने वाली है। लेकिन सबसे खास बात तो यह है कि अब तीसरे टेस्ट मैच के डेब्यू के लिए रिंकू सिंह को भारतीय स्क्वाड में शामिल किया गया है। जी हाँ, राहुल DRAVID पर्सनली रिंकू सिंह को पसंद करते हैं और अब टेस्ट में उनका रिव्यू करने के लिए राहुल DRAVID ने उन्हें स्क्वाड में शामिल करवाया है। ऐसे में इन सबके आ जाने से अब तीसरे टेस्ट के लिए पूरी प्लेइंग इलेवन भी निश्चित तौर पर बदल जाएगी। अब इस पर जरा एक बार नज़र डालते हैं कि अपने मास्टर प्लान के तहत इंग्लिश टीम पर राहुल DRAVID चढ़ाई करने वाले हैं। तो दोस्तों, ओपनिंग क्रम में कोई भी बदलाव हमें देखने को नहीं मिला है। RohitSharma के साथ यशस्वी जायसवाल अपनी पारी की ज़बरदस्त शुरुआत करने के इरादे से उतरने वाले हैं। नंबर तीन के पायदान पर पिछले मैच के शतक वीर गिल ने सोचा था कि अब तो उन्हें कोई टीम से बाहर निकाल ही नहीं सकता, लेकिन अब उन्हें राहुल DRAVID ने 440 वोल्ट का झटका दिया है, जहाँ उनके स्थान पर अब वापसी हो चुकी है भारत की आन बान और शान विराट कोहली की, जिनके आ जाने से टीम इंडिया की ताकत दोगुनी हो चुकी है। तो वही नंबर चार के पायदान पर श्रेयस अय्यर की भी टीम से छुट्टी हो चुकी है। पिछले दो टेस्ट मैचों को मिलाकर पिछले हालिया समय से उनका बल्ला बिल्कुल भी परफॉर्म नहीं कर रहा था। ऐसे में अब उनकी जगह प्लेइंग इलेवन में वापसी करने वाले हैं शानदार विकेट कीपर बल्लेबाज RishabhPant, जिन्हें देखने के लिए तो उनके फैंस की आँखें तरस गईं। और आखिरकार पंत अब इंटरनेशनल cricket में दोबारा कदम रख अपनी पुरानी छाप छोड़ने के लिए तैयार हैं। राहुल DRAVID को उन पर बहुत अधिक भरोसा है। वहीं नंबर पाँच के पायदान पर DRAVID ने सरफराज खान को प्लेइंग इलेवन में डेब्यू करने का मौका दिया है। यानी कि यह तीसरा टेस्ट मैच सरफराज का इंडिया के लिए डेब्यू मैच होने वाला है। नंबर छह के पायदान पर शिखर भरत को भी अब टीम इंडिया से अपनी जगह गंवानी पड़ी है। उनके स्थान पर अब भारत के लिए डेब्यू करने वाले हैं रिंकू सिंह, यानी कि राहुल DRAVID तीसरे टेस्ट मैच में एक साथ दो युवा धाकड़ खिलाड़ियों को टेस्ट कैप सौंपने वाले हैं। नंबर सात और आठ के पायदान पर या कहें स्पिन ऑलराउंडर डिपार्टमेंट की ज़िम्मेदारी एक बार फिर अक्षर पटेल और रविचंद्रन अश्विन के कंधों पर DRAVID ने सौंपी है। क्योंकि RavindraJadeja फ़िलहाल तीसरे टेस्ट मैच से भी बाहर हैं, तो वहीं तीसरे स्पिन गेंदबाज के रूप में कुलदीप यादव को एक बार फिर अपना जलवा दिखाने का मौका मिला है। तो वहीं तेज गेंदबाजी डिपार्टमेंट में एक बार फिर JaspritBumrah राहुल DRAVID के सबसे बड़े हथियार रहने वाले हैं, जिनकी दमदार परफॉर्मेंस एक बार फिर तीसरे टेस्ट में भी टीम इंडिया की जीत और हार तय कर सकती है। तो वहीं उनका साथ निभाते हुए हमें मोहम्मद सिराज नजर आएँगे। जी हाँ दोस्तों, तीसरे टेस्ट मैच के लिए कुछ ऐसी प्लेइंग इलेवन के साथ भारत उतरने वाला है। लेकिन आपको क्या लगता है कि इस प्लेइंग इलेवन में कौन से बड़े बदलाव होने चाहिए? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
RohitSharma, यशस्वी जायसवाल को अच्छा बल्लेबाज मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में जब RohitSharma कर रहे थे ताबड़तोड़ बल्लेबाजी, खूब बन रहे थे रन, तभी इंग्लैंड के शोएब बशीर ने चली चाल, RohitSharma को बेईमानी से करवाया आउट और फिर गुस्से में यशस्वी जायसवाल शुभमन गिल ने उड़ाए इंग्लैंड के गेंदबाजों के परखच्चे। तो दोस्तों, आखिरकार RohitSharma के बाद यशस्वी जायसवाल शुभमन गिल की पूरी बल्लेबाजी वीडियो में दिखाने जा रहे हैं, तो बने रहिएगा अंत तक। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि RohitSharma, यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल में से कौन अच्छा बल्लेबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच पाँच मैच की टेस्ट सीरीज का दूसरा टेस्ट मुकाबला वीडीसीए cricket स्टेडियम विशाखापट्टनम में शुरू हुआ, जहां इस मुकाबले की शुरुआत भारतीय कप्तान RohitSharma के टॉस जीतने के साथ हुई और रोहित ने टॉस जीतकर सबसे पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। हालांकि दोस्तों, भारतीय कप्तान RohitSharma का यह फैसला बिल्कुल सही साबित हो रहा था लंच से पहले, लेकिन यहाँ पर किसी को भी उम्मीद नहीं थी कि RohitSharma को बेईमानी के चलते यहाँ इंग्लैंड टीम की आउट होना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, हुआ ये था कि यहाँ पर जब यशस्वी जायसवाल और RohitSharma पारी की शुरुआत करने के लिए आए तो दोनों बल्लेबाज बखूबी जानते थे कि पिछली बार जो हमने गलती की आज वो दोहरानी नहीं है, क्योंकि दोस्तों पिछले ही मैच में RohitSharma भी काफी जल्दी आउट हो गए थे और यशस्वी जायसवाल का साथ नहीं निभा पाए और दोनों बल्लेबाजों ने लगभग 18 ओवर तक बल्लेबाजी कर भी ली। लेकिन यहाँ पर जब 18वां ओवर करवाने के लिए शोएब बशीर उतरे तो दोस्तों यहाँ पर शोएब बशीर ने RohitSharma को बाहर जाती हुई गेंद डाली और RohitSharma ने उस गेंद पर बॉल को लेग स्टंप लाइन की तरफ खेल दिया। हालांकि दोस्तों वहीं खड़े ऑली पॉप ने RohitSharma का शानदार कैच लिया। हालांकि दोस्तों यहां पर लेग स्लिप में ऑली पॉप को जिस तरह से लगाया वह इंग्लैंड की टीम की साफ समझी हुई साजिश लग रही थी और जिसके चलते RohitSharma के रूप में भारतीय टीम को पहला बड़ा झटका लगा और RohitSharma 14 रन बनाकर आउट हुए। तो वहीं दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हो कि जब RohitSharma का विकेट गिरा तब टीम इंडिया का स्कोर मात्र 40 रन पर ही था और वहां से टीम इंडिया पर काफी दबाव बनता चला जा रहा था। लेकिन यहाँ पर RohitSharma के आउट हो जाने के बाद फिर मैदान पर उतरे शुभमन गिल, जहां शुभमन गिल ने आज वही प्रदर्शन अपनाया जिसके लिए वो जाने जाते हैं। जी हां दोस्तों, शुभमन गिल पिछले काफी लंबे समय से तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए रन नहीं बना पा रहे थे और यहाँ पर यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल ने मिलकर अच्छी खासी सोची समझी साझेदारी की। दोनों बल्लेबाजों ने भारतीय टीम के स्कोर को यहाँ 100 रन के पार पहुंचाया। इस बीच लंच तक भारत की तरफ से यशस्वी जायसवाल अपने 50 रन के करीब पहुंच चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ शुभमन गिल का भी बल्ला चलता हुआ दिख रहा है। और अब आप सभी क्या मानते हो भारतीय टीम की ऐसी बल्लेबाजी के बारे में और आप RohitSharma के आउट होने पर क्या कहना चाहोगे? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।